Hello welcome back my channel. दोस्तों वीडियो में बात करेंगे Jcert क्लास एट का हिंदी चैप्टर आपका ट्वेल्व चैप्टर का नाम है बस की यात्रा बच्चों, ठीक है। इस चैप्टर करने वाले फुल क्वेश्चन आंसर आएंगे, सही प्रश्न उत्तर। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जो भी चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर बच्चों, ठीक है। और क्या करें वीडियो का जस्ट शेयर करें बच्चों, ठीक है। करें अभ्यास का प्रश्न बच्चों को यहाँ रहेगा फर्स्ट में पार्ट से बच्चों, ठीक है। पहला प्रश्न क्या कर रहा है, लेखक ने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ श्रद्धा भाव से क्यों देखा बच्चों, ठीक है। जानते हैं उसका उत्तर हम लोग। पुलिया के ऊपर बस का टायर पंचर फिस हो गया जिससे बस जोर से हिलकर रुक गई। अगर यह बस तेज गति से चल रही होती तो अवश्य ही उछलकर नाले में गिर जाती बच्चों, ठीक है। ऐसे में लेखक ने कंपनी के हिस्सेदार की ओर श्रद्धा भाव से देखा बच्चों, ठीक है। चल थोड़ा आगे करा। यह श्रद्धा इसलिए जागी क्योंकि हिस्सेदार केवल अपने स्वार्थ हेतु लाचार था। वह जानता था कि बस के टायर खराब है और कभी भी लोगों की जान खतरे में पड़ सकती है बच्चों, ठीक है। फिर भी निरंतर बस को सड़क पर दौड़ा रहा था, यात्रियों की चिंता किए बिना धन बटोरने पर लगा था बच्चों, ठीक है। चलते बच्चों नेक्स्ट प्रश्न दूसरा तो क्या कर रहा है, लेखक को लोगों ने शाम वाली बस से सफर ना करने की सलाह क्यों दी बच्चों, ठीक है। इसका उत्तर हम लोग, लेखक को लोगों ने शाम वाली बस से सफर ना करने की सलाह इसलिए दी क्योंकि लोगों को बस की सच्चाई का पता था, अर्थात वे उसकी जर्जर दशा से परिचित थे बच्चों, ठीक। थोड़ा आगे चल क्या कर रहा है, बस कब कहाँ खराब हो जाए कुछ कहना मुश्किल था बच्चों, ठीक है। बस यात्री को गंतव्य तक ठीक से पहुंचा ही देगी यह कहना मुश्किल था बच्चों, ठीक है। चलते क्वेश्चन दूसरा क्या कर रहा है आपके, लेखक को ऐसा क्यों लगा कि सारी बस ही इंजन है और वह इंजन के भीतर बैठा है बच्चों, जानते इसका उत्तर हम लोग, ठीक है। असल में वह बस इतनी हिलती कांपती थी जैसे इंजन स्टार्ट करने के बाद बेहद कंपन करता है, उसी प्रकार बस भी कांपती थी। इसलिए लेखक को लगा कि सारी बस इंजन ही इंजन हो गई हो और वह बस में ना बैठकर इंजन में ही बैठ गया हो बच्चों, ठीक है। चलते क्वेश्चन नंबर चौथा क्या कर चुका है कि लेखक को तब हैरानी क्यों हुई जब कंपनी के हिस्सेदार ने बताया कि बस अभी अपने आप चलेगी। अंत इसका उत्तर हम लोग, लेखक के अनुसार वह बस इतनी पुरानी थी कि धक्का मारने के बाद ही चल सकती थी। जब कंपनी के हिस्सेदार ने कहा कि बस अपने आप चलती है, आप अभी देख लें, तब लेखक को आश्चर्य हुआ। जानते हैं क्वेश्चन नंबर पाँचों का क्या कर रहा है आप, लेखक हर पेड़ को अपना दुश्मन क्यों समझ रहा था? जानते हैं इसका उत्तर हम लोग, जर्जर बस होने के कारण लेखक को लगता था कि कहीं बस की स्टीयरिंग फेल ना हो जाए जिससे किसी पेड़ से टकरा जाए। यदि पेड़ से बस टकरा गई तो मौत निश्चित ही आ जाएगी बच्चों, ठीक है। इसलिए सड़क के किनारे किनारे खड़े पेड़ उसे दुश्मन जैसे लग रहे थे बच्चों, ठीक है। जानते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हम लोग आप, नेक्स्ट आप लोग का पार्ट से आगे का प्रश्न उत्तर, ठीक है। पहला प्रश्न क्या करें यहाँ पर, सविनय अवज्ञा का उपयोग व्यंग्यकार ने किस रूप में किया है, लिखें। जानते इसका उत्तर हम लोग। सविनय अवज्ञा का उपयोग व्यंग्यकार लेखक ने बस की जीर्ण शीर्ण दशा तथा उसके किसी प्रकार चलते जाने के संदर्भ में किया है। लेखक व्यंग रूप में बताना चाहता है कि बस की दशा अत्यंत खराब है, वह चलने की दशा में नहीं है, फिर भी कभी धीरे धीरे कभी रुक रुक कर चलती रहती है। ऐसा लगता है कि ड्राइवर तथा यात्रियों के खिलाफ वह रुक कर खराब होकर अवज्ञा प्रकट कर रही है बच्चों, ठीक है। जानते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट हम लोग दूसरा। तो प्रश्न दूसरा क्या कर रहा है, अपने यात्रा अवश्य की होगी, अपनी किसी यात्रा के खट्टे मीठे अनुभव को लिखिए। जानते हैं इसका उत्तर बच्चों लोग। तो बच्चों इसका उत्तर आपको स्वयं करें, अगर स्वयं आपको लिखना बच्चों अपने से, ठीक है। प्रश्न तीसरा, क्या पुराने वाहनों को सड़कों पर चलना उचित है? पुराने वाहन वातावरण को किस प्रकार नुकसान पहुंचाते हैं? जानते हैं इसका उत्तर बच्चों लोग। पुराने वाहनों को सड़कों पर चलना अनुचित है, सरकार ने भी इस पर प्रतिबंध लगा दिया है। पुराने वाहन से धुआं निकलता है, उससे वायु प्रदूषण होता है। पुराने वाहन आवाज़ करते हैं जिससे ध्वनि प्रदूषण बढ़ता है। यह वातावरण को प्रदूषित कर नुकसान पहुंचाते हैं बच्चों, ठीक। चलते क्वेश्चन नेक्स्ट हम लोग आप। तो बच्चों नेक्स्ट आप लोग का अनुमान और कल्पना बच्चों, ठीक है। पहला प्रश्न क्या कर रहा है, यदि बस बोल सकती तो वह अपनी बुरी हालात और भारी बोझ के कष्ट को किन शब्दों में व्यक्त करती, लिखिए। जानते हैं इसका उत्तर बच्चों हम लोग। बस चीख चीख कर कहती मेरी बॉडी बनवाओ, खिड़की में शीशे डलवाओ, इंजन की सर्विसिंग करा दो, सवारी इतनी ठूस ठूस के ना बिठाओ, टायरों को नया लगा दो आदि बच्चों, ठीक है। चलते क्वेश्चन दूसरा क्या कर रहा है आपकी, लेखक को बस की यात्रा में हमेशा अपना जीवन संकट में लगा, मगर अंत में उसकी बेताबी और तनाव खत्म हो जाते हैं। बताइए कि लेखक की चिंता क्यों खत्म हो गई जबकि उसकी परिस्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। जानते हैं इसका उत्तर बच्चों लोग। लेखक को जीवन जाने का भय सदा यात्रा में लगा रहा। अंत में उसे लगा कि अब पन्ना वह समय पर नहीं पहुंच पाएगी, ठीक है, अतः वह उम्मीदहीन हो गया। उसकी बेताबी तनाव सब खत्म हो गए बच्चों, ठीक है। वीडियो में कर चुका हूँ फुल सोल्यूशन, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जो भी चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर ले। क्या करें वीडियो का जो शेयर बच्चों, ठीक है, ताकि झारखंड का हर एक बच्चे वीडियो पहुँचे बच्चों, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं इस वीडियो में, तो चलिए।